Hello and welcome back friends. आज हम बात करेंगे IELTS speaking test की। जो IELTS speaking test होता है वो general as well as academic दोनों के लिए सेम होता है। ये एक फ़िज़िकल test है, मतलब कि इसमें कंप्यूटर या पेपर बेस्ड में कोई अंतर नहीं होता। आपके पास एक एग्जामिनर आता है जो आपको certain set of questions administer करता है। उसके बाद उन क्वेश्चन के बेसिस पे आपको एक आंसर देना होता है, कॉन्वर्सेशन करनी होती है अपने एग्जामिनर के साथ। ये सारा ही कॉन्वर्सेशन रिकॉर्ड किया जाता है ताकि अगर आपको बाद में एक रिव्यू चाहिए या क्रिटिसिज्म चाहिए अपने आप को इम्प्रूव करने के लिए तो आप वो भी सीख कर सकते हैं। जो आपका एग्जामिनर होता है यूजुअली वो ही आपको स्कोर भी देता है। इसका मतलब है कि you come face to face with the examiner who will be evaluating you. इस वजह से स्पीकिंग test में बच्चे अक्सर डर जाते हैं, but I am here to tell you कि स्पीकिंग test में डरने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। जब हम स्ट्रक्चर वाइज रूल्स को फॉलो कर कर अपने स्पीकिंग test को पूरा करेंगे तो हम एक बहुत अच्छा बैंड ले सकते हैं। मतलब आप अगर इन सारे रूल्स को फॉलो करेंगे जो हम आने वाली वीडियोस में डिस्कस करेंगे तो आपको स्पीकिंग test से डरने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप एक बहुत अच्छा स्कोर ले सकते हैं। सो विदाउट फर्दर अडू आज हम बात करते हैं कि स्पीकिंग test में आखिर हमसे क्या एक्सपेक्ट किया जाता है और पूरे test का फॉर्मेट क्या होता है। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले तो बात करते हैं कि स्पीकिंग test आखिर किस किस तरह से डिवाइड किया जाता है और किस तरह से एडमिनिस्टर होता है और उसका क्या फॉर्मेट होता है। तो सबसे पहले तो आपका जो स्पीकिंग test है वो आपको फिजिकली जाकर देना होगा। आपके पास एग्जामिनर आएगा, वो आपको क्वेश्चंस देगा, उन क्वेश्चंस के आपको आंसर करने हैं। जो ये पूरा स्पीकिंग test है इसका बेसिक पर्पस है आपकी स्पोकन english प्रोफिशिएंसी को test करना। तो ये कैसे होती है, आइए चलिए देखते हैं। सबसे पहले तो जो पूरा test है वो अराउंड 11 टू 14 मिनट्स का होता है। 11 टू 14 मतलब 11 मिनट से ना ही कम और 14 मिनट से ना ही ज़्यादा। एग्जैक्टली इसी के बीच में आपका test एडमिनिस्टर होगा, इसी के बीच में आप आंसर्स देंगे, इसी के बीच में आपको टाइम मिलेगा क्यू कार्ड को पढ़ने का और उसको आंसर करने का। आपका जो test होगा वो थ्री पार्ट्स में डिवाइडेड होगा और वो थ्री पार्ट्स का जो स्प्लिट अप होता है वो इस तरह होता है। पहला जो पार्ट होता है वो यूजुअली फोर टू फाइव मिनट्स के लिए होता है। जो दूसरा पार्ट है जो अक्सर बहुत डिफ़िकल्ट माना जाता है वो यूजुअली एक से तीन मिनट का होता है। और जो नेक्स्ट पोर्शन है मतलब कि आखिरी पोर्शन पार्ट थ्री, वो यूजुअली फोर टू फाइव मिनट्स का होता है। अब ये तीनों ही पार्ट्स, इनके पर्पसेस भी अलग-अलग होते हैं, तो आइए चलिए देखते हैं। सबसे पहले जो आपका पार्ट वन होगा उसमें एग्जामिनर आपको कंफर्टेबल करने की कोशिश करेगा ताकि आप उसके साथ एक रैपो बिल्ड कर सकें और आने वाले पार्ट्स में जो भी आप आंसर दें या कॉन्वर्सेशंस करें वो आपके लिए करना आसान हो जाए। ये पार्ट यूजुअली ऐसे शुरू होता है कि आपसे कहा जाता है कि आप अपने आप को इंट्रोड्यूस कीजिए, अपनी पर्सनल लाइफ के बारे में कुछ बताइए, अपनी फैमिली के बारे में बात कीजिए, अपने प्रोफेशन या अपनी स्टडीज़ के बारे में कुछ बात कीजिए, अपने एजुकेशनल बैकग्राउंड के बारे में कुछ बताइए, आप कहाँ रहते हैं, कौन सी सिटी से हैं, क्या करते हैं, आपकी हॉबीज़, इंटरेस्ट्स क्या हैं, ये सारी बातें आपसे पूछी जाती हैं फर्स्ट पार्ट में। फर्स्ट पार्ट के जितने भी टॉपिक्स होते हैं, मतलब कि जो एग्जामिनर आपसे सवाल करता है वो यूजुअली फेमिलियर टॉपिक्स होते हैं, ऐसी चीज़ें जो आपकी पर्सनालिटी का पार्ट है और जिनका आंसर देने के लिए आपको ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन याद रखिए कि जो पार्ट वन है वो भी आपके test का पार्ट ही है। मतलब हालांकि जो एग्जामिनर है वो आपको कंफर्टेबल फील कराने की कोशिश कर रहा है, लेकिन साथ-साथ वो आपको इवैल्यूएट भी कर रहा है। मतलब आप जिस तरीके से फर्स्ट पार्ट में आंसर करेंगे वो टोन सेट कर देगा कि आने वाले पार्ट्स में आप कैसे आंसर करते हैं और आपकी इवैल्यूएशन कैसे होगी। हमें पता है कि पार्ट वन में क्या-क्या सवाल पूछे जाते हैं, इस वजह से it's best कि आप घर पर बैठकर ही इसकी इतनी ज़्यादा प्रैक्टिस कर लें ताकि जब एग्जामिनर आपसे ये सवाल पूछे या आपको ये सवाल एडमिनिस्टर करे तो आप झट से इसका, इसका आंसर दे सकें विदाउट गेटिंग स्टक। अब बात करते हैं पार्ट टू की। पार्ट टू को यूजुअली कार्ड टॉपिक कहते हैं। कार्ड टॉपिक का मतलब है कि आपको एक कार्ड दिया जाता है जिसके ऊपर एक पर्टिकुलर टॉपिक लिखा होता है। उस टॉपिक के नीचे लिखा होता है कि आपको किन-किन चीज़ों के बारे में बात करनी है अपने आंसर में, तो इस वजह से इसको कहते हैं कार्ड टॉपिक। उस कार्ड में कुछ क्यूज़ भी होते हैं या कुछ पॉइंट्स होते हैं जो बहुत ज़रूरी है कि आप अपने आंसर में इनकॉर्पोरेट करें। अगर आप इन क्यूज़ को अपने आंसर में इनकॉर्पोरेट नहीं करते हैं तो आपके मार्क्स नहीं कटेंगे, because यहाँ पर हमें टास्क अचीवमेंट नहीं करनी होती है, हमें सिर्फ अपनी फ्लुएंसी शो करनी होती है। लेकिन कार्ड टॉपिक को आंसर करने के लिए आपके पास एक से दो मिनट होते हैं, उसको पढ़ने के लिए भी आपके पास सिर्फ एक ही मिनट होता है। क्वेश्चन बहुत ही छोटा सा होता है, यूजली फिफ्टीन टू ट्वेंटी सेकेंड्स में आप उसको पढ़ सकते हैं। बाकी फोर्टी सेकेंड्स में आप एक आंसर बना सकते हैं या फिर एक अच्छे आंसर का ढांचा बना सकते हैं अपने दिमाग में।
तो इस तरह से आपको उस एक मिनट का यूज़ करना होता है। जब आप इस एक मिनट का अच्छे से यूज़ करेंगे तो आप अपने कार्ड टॉपिक मतलब पार्ट टू में बहुत अच्छा आंसर दे पाएंगे। ये आंसर फ्लुएंट होना चाहिए और इसका जो मतलब है वो भी बहुत क्लियर होना चाहिए, मतलब कम्युनिकेशन बहुत क्लियर होनी चाहिए, तब जाके आपको एक अच्छा बैंड मिलेगा, अच्छा स्कोर मिलेगा। एक बार इसका टाइम स्प्लिट अप पढ़ लेते हैं। You have one minute to read the card and prepare an answer and then you get one to two minutes for speaking. हो सकता है कि आपका आंसर दो मिनट में ख़त्म ना हो, उस केस में आप अपने आंसर को और आ, बोलते जा सकते हैं। You don't have to stop in middle of it. हो सकता है कि एग्जामिनर आपको रोक दे आफ्टर टू मिनट्स, बट वो भी एग्जामिनर पे डिपेंड करता है। Usually examiners are very nice and they don't stop you in between, they let you finish your answer. अगर आपका आंसर दो मिनट में ख़त्म नहीं होता और एग्जामिनर आपको रोक देता है तो इसका मतलब ये नहीं है कि आपके मार्क्स कट जाएंगे। रिमेंबर, टास्क अचीवमेंट यहाँ पर हमारा गोल नहीं होता है। हमारा गोल होता है अपनी फ्लुएंसी शो करना, स्पोकन english में अपनी प्रोफिशिएंसी को शो करना। इस वजह से चाहे आप अपना आंसर एक मिनट में दें, डेढ़ मिनट में दें या दो मिनट में दें, बात एक ही है। अगर आपका आंसर एक मिनट में शुरू हो जाता है और एग्जामिनर आपको रोकता नहीं है तो आप सिंपली कह सकते हैं that you have finished your answer or that you have completed what you wanted to say. Uh, there is nothing wrong in saying this to the examiner. So this is how you are administered part 2 of your speaking test. Remember, यहाँ पर एग्जामिनर आपसे कुछ भी नहीं पूछता, वो सिंपली आपको एक कार्ड देता है, मतलब कि कार्ड क्वेश्चन एडमिनिस्टर करता है। जब आप अपना आंसर दे रहे होते हैं तो वो आपको बिल्कुल भी इंटरप्ट नहीं करता। अगर आप कहीं अटक जाते हैं तो एग्जामिनर आपको ये भी हेल्प नहीं करेगा कि वो आपको आगे बढ़ने में हेल्प करे। सो, इस वजह से यहाँ पर आपकी फ्लुएंसी को बहुत ही नज़दीकी तरीके से इवैल्यूएट किया जाता है, इस वजह से आपने ध्यान रखना है। अब बात करते हैं पार्ट थ्री की, which is the last portion of your speaking test. यहाँ पर आपको एक एब्स्ट्रैक्ट टॉपिक दिया जाता है। एब्स्ट्रैक्ट टॉपिक का मतलब है कि हमें नहीं पता कि एग्जामिनर आपसे क्या पूछेगा। हमें सिर्फ इतना पता है कि जो पार्ट टू में आपने आंसर्स दिए उनके बेसिस पे आपसे पार्ट थ्री में क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। So the examiner asks questions that are based on your answers in part 2. यहाँ पर जो कॉन्वर्सेशन होती है या जो आपके आंसर्स एंड क्वेश्चन राउंड होते हैं वो फोर टू फाइव मिनट्स के लिए होते हैं। मतलब it can get very nerve wracking and there is a possibility that students might get confused. लेकिन you have to remember two words.
Poise and confidence. मतलब अगर आप अपना संयम बना के रखेंगे और अपने ऊपर विश्वास रखेंगे कि आप ये कर सकते हैं, तो इन चार से पाँच मिनट में आप बहुत अच्छा परफॉर्म कर पाएंगे। यूजुअली क्या होता है कि हम अपने एग्ज़ाम से पहले या अपने स्पीकिंग test से पहले काफ़ी प्रैक्टिस करते हैं, लेकिन एग्ज़ाम टाइम पे, मतलब कि जब वो test हमें एडमिनिस्टर किया जा रहा होता है, हम वो सारी चीज़ें भूल जाते हैं जो हमने प्रैक्टिस के दौरान सीखी होती हैं। उसका कारण सिर्फ इतना है कि हम बहुत ज़्यादा एंग्शियस हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा डर जाते हैं। तो आपने अपना स्पीकिंग test देते समय बिल्कुल भी डरना नहीं है, आपने बिल्कुल भी एंग्शियस नहीं होना है। You have to practice breathing. अगर आप ब्रीदिंग टेक्निक का प्रैक्टिस करेंगे तो आपके लिए अपनी नर्व्स को कंट्रोल करना बहुत आसान हो जाएगा। चाहे जो भी सवाल, कोई भी सवाल एग्जामिनर आपसे पूछे as part of speaking test, remember वो सारे क्वेश्चंस के आंसर्स का कोई भी करेक्ट या रॉन्ग आंसर नहीं है। आप कुछ भी बोल सकते हैं जो उसके आसपास रिलेटेड है। Just remember that you have to be fluent and clear in your speech. उसके लिए अगर आपको धीरे धीरे भी बोलना पड़े, थोड़ा सा सोच सोच कर भी बोलना पड़े, तो उसमें कोई भी परेशानी नहीं है, कोई भी दिक्कत नहीं है, उसके मार्क्स नहीं कट होंगे। बट it's very important कि आप जो भी बोल रहे हैं उसका मतलब एकदम साफ होना चाहिए, ग्रामेटिकल एक्यूरेसी होनी चाहिए, आप जो कहने की कोशिश कर रहे हैं वो एग्जामिनर को अच्छे से समझ आना चाहिए। जब आप ये सारी चीज़ें करेंगे तो आपको अच्छा बैंड मिलेगा। लेकिन अगर आप जल्दी जल्दी बोलेंगे या डिफ़िकल्ट वर्ड्स को यूज़ करने की कोशिश करेंगे तो इन सारी चीज़ों के आपको मार्क्स नहीं मिलेंगे। In fact you will end up losing marks for such things. So remember, maintain poise, maintain confidence and remember there is no wrong or right answer here. Your fluency and spoken proficiency is at test, nothing else. Now, usually abstract topic में कौन-कौन से क्वेश्चंस हो सकते हैं, आइए चलिए देखते हैं। You may be asked to talk about past experiences, present circumstances, future aspirations. Examiner might give you a fictional situation to give opinions and arguments on. अब इन चीज़ों की आप प्रैक्टिस कैसे कर सकते हैं? So I highly highly recommend कि आप आज ही जाएं और अपने लिए एक डायरी लेकर आएं। उस डायरी में पार्ट वन, पार्ट टू और पार्ट थ्री के क्वेश्चंस को लिखकर प्रैक्टिस करना शुरू कीजिए। लिखने के बाद अपने आंसर्स को लाउड करके बोलें, मतलब you should speak out your answers out loud and this will help you to practice your spoken proficiency. Usually क्या होता है, बोलने से पहले हमें सोचना पड़ता है कि हम क्या बोलने वाले हैं, और ये जो सोचने और बोलने में थोड़ा सा टाइम डिफरेंस होता है, इसी की वजह से हम हकला के बोलते हैं या फ्लुएंटली नहीं बोल पाते हैं, या फिर अक्सर हम कहते हैं कि हमारे मुंह तक बात आ गई लेकिन हम उसे बोल नहीं पाए। ये सारी चीज़ें क्यों होती हैं? ये इसलिए होती हैं क्योंकि हमारी जो थिंकिंग स्पीड है और स्पीकिंग स्पीड है, दोनों में थोड़ा सा अंतर है। तो जब हम डायरी में अपनी एंट्री करते हैं, मतलब कि रोज़ डायरी लिखते हैं, अपने बारे में लिखते हैं, अपने दिन के जो भी एक्सपीरियंसेस हैं उनको रिकाउंट करते हैं, तो इससे हमारी सिर्फ राइटिंग प्रोफिशिएंसी ही इंक्रीज़ नहीं होती, हमारी थिंकिंग भी बहुत ज़्यादा इम्प्रूव होती है। और जब हमारी थिंकिंग और राइटिंग अलाइनमेंट में आ जाती है तो हमारी स्पीकिंग ऑटोमेटिकली जो है अलाइन हो जाती है हमारी थिंकिंग के साथ। तो ये वो प्रोसेस है जिससे आप अपनी स्पीकिंग प्रोफिशिएंसी को इंक्रीज़ कर सकते हैं। डायरी राइटिंग से हमें बहुत मदद मिलती है। जो स्पेशली पार्ट थ्री के क्वेश्चंस होते हैं, जो आपके पास्ट एक्सपीरियंसेस से रिलेटेड हैं या आपके फ्यूचर प्लान्स, करियर प्लान्स से रिलेटेड क्वेश्चंस होते हैं, उनको आंसर करने में बहुत आसानी मिलती है। सो आई हाईली रिकमेंड कि आप एक डायरी राइटिंग शुरू कर दें। हर रोज़ डायरी में कुछ ना कुछ ज़रूर लिखें। अगर कुछ भी नहीं है लिखने को तो आंखें बंद करके कुछ ऐसा याद कीजिए जो आपको बहुत ज़्यादा पसंद है, या कोई ऐसी मेमोरी है जो आपको थोड़ा दुख देती है या उसको लेकर कंफ्यूज्ड हैं या फिर उसको एनालाइज नहीं कर पा रहे हैं, तो ये सारी चीज़ें आप अपनी डायरी में लिख सकते हैं। ये एक बहुत अच्छी प्रैक्टिस है in order to develop your English proficiency skills. So friends, ये तो था कि IELTS speaking test में क्या-क्या पूछा जाता है और किस-किस तरह से फॉर्मेट को आपको एडमिनिस्टर किया जाता है। अगली वीडियो में हम बात करेंगे कि स्पीकिंग test का मार्किंग क्राइटेरिया क्या होता है। मार्किंग क्राइटेरिया को जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जब तक आपको मार्किंग क्राइटेरिया नहीं पता है तब तक आप जितनी भी प्रैक्टिस कर लें, कभी भी वो प्रैक्टिस स्पॉट ऑन नहीं हो पाएगी। मतलब आप जो प्रैक्टिस कर रहे हैं, अगर आप उसको मीनिंगफुल बनाना चाहते हैं, आप उसके थ्रू रिजल्ट्स देखना चाहते हैं, तो बहुत ज़रूरी है कि आपको मार्किंग क्राइटेरिया पता हो। तो नेक्स्ट वीडियो में हम मार्किंग क्राइटेरिया डिस्कस करेंगे, साथ ही डिस्कस करेंगे कुछ ऐसे टिप्स जिनको यूज़ कर कर आप रोज़ अपनी english स्पोकन प्रोफिशिएंसी को इंक्रीज़ कर सकते हैं। So I will see you in the next video. Till then stay tuned and stay blessed.